नमस्कार दोस्तों, 19 जून 2021 के daily current affairs news analysis discussion में आपका स्वागत है। पहली news, sale of illegal Htbt cotton seed doubles. देखिए, इस रिस्पेक्ट में मैंने पहले भी आपसे बात की है। भले ही हमारे यहाँ पे जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं उनको पूरी तरीके से टैसिट अप्रूवल नहीं मिला है, फिर भी इंडिया में बहुत सी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स ओपनली बेची जाती हैं और इस्तेमाल भी होती हैं। इसका एक एग्जाम्पल है illegal cultivation of herbicide tolerant Htbt cotton. मैं आपको बता दूं कि एक समय पे इस Htbt cotton को इंडिया में अप्रूवल मिला था, लेकिन बाद में इसका अप्रूवल विड्रॉ कर लिया गया। हुआ यह है, ये न्यूज़ में इसलिए है कि इस बार जो इलीगल कल्टीवेशन है herbicide tolerant Htbt cotton का, ये बहुत ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आया है। बहुत सारे सीड मैन्युफैक्चरर्स का ये बोलना है कि भाई इलीगल सीड पैकेट बेचे जा रहे हैं और पिछले साल Htbt cotton के 30 लाख इलीगल सीड पैकेट बेचे गए थे, इस बार 75 लाख इलीगल सीड पैकेट बेचे गए हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर Htbt cotton के सीड पैकेट्स बिक रहे हैं तो दान धर्म के लिए खाने पीने के लिए थोड़ा ना बिक रहे होंगे, वो ऑब्वियस सी बात है कॉटन की क्रॉप को उगाने के लिए बिक रहे होंगे। तो अलग अलग इंडस्ट्री लॉबीज ने, कौन सी इंडस्ट्री की लॉबी है ये जो सीड बनाते हैं, तो इन्होंने एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री को लिखा है कि भाई तुरंत इस चीज़ को रोक लगाइए, इस सेल को रोकिए, ऑफेंडर्स को पनिश करिए। ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन वेरिएंट है इसको उगाना सही नहीं है, इसके सीरियस इन्वायरमेंटल और इकोनॉमिक कंसीक्वेंसेस हैं। आप समझिए, ये मुद्दा बहुत पॉलिटिकल है। आपको क्या लगता है सरकार को पता नहीं है कि Htbt cotton के जो इलीगल वैरायटीज हैं वो बिक रही हैं? बट सरकार खुद बीच में फंसी हुई है। किस चीज़ के बीच में फंसी हुई है कि भाई जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप सही है या गलत है। अगर आप देखो तो यूएसए में जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स बहुत आम बात हो गई है, वहां पे उगाई जाती हैं, खाई पी जाती हैं। और यूरोप में कहीं ना कहीं जेनेटिकली मॉडिफाइड ये जो क्रॉप्स होती हैं इनके ऊपर रोक है। तो आप देखोगे कि यूएसए का बहुत सा एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट यूरोप नहीं जा पाता, तो ये दोनों कंट्रीज आपस में अक्सर कर बहस करती रहती हैं। इंडिया में क्या है कि इंडिया अभी तक एक प्रॉपर डिसीजन बना ही नहीं पाया जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप को लेके। कहीं ना कहीं हम लोग अभी इसी बात पे बहस रहे हैं कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप सही है या गलत है। अब आप बीटी कॉटन की बात कर लो, ये एक ट्रांसजेनिक क्रॉप है, जेनेटिकली मॉडिफाइड है। इसको पहले तो सेंटर ने अप्रूव कर दिया था कॉमर्शियल कल्टीवेशन के लिए, लेकिन बाद में इसमें कुछ इश्यूज आ गए। क्या इश्यूज आए हैं? तो इशू ये है, देखिए पहली बात तो इसके फायदे क्या थे। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप को किसी फायदे के लिए लेके आया जाता है, और इसके रिस्पेक्ट में मैंने आपके लिए एक वीडियो भी बनाई है। वीडियो पे जाने के लिए सबसे पहले तो दोस्तों मेरे चैनल Harshit Dwivedi Education पे आइए, उसके बाद अपने प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए। प्लेलिस्ट सेक्शन में नीचे की तरफ आपको कहीं पे ढूंढिए, आपको एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी की प्लेलिस्ट मिलेगी। उस साइंस एंड टेक्नोलॉजी की प्लेलिस्ट में आपको जाना है, यहाँ पे देखिए दिख रही है। जैसे आप इस साइंस एंड टेक्नोलॉजी की प्लेलिस्ट पे पहुंचोगे, आपको राइट साइड पे ये प्लेलिस्ट दिख रही है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ओवरऑल यहाँ पे प्लेलिस्ट पॉपुलेट हो जाएगी। सबसे ऊपर नजर आ रहा है what are genetically modified crops and how are they made.
Comparison with conventional breeding technology. तो ये जो पर्टिकुलर वीडियो है ये मैंने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप को समझाने के लिए आपको बताई थी, और यहाँ पे किस प्रकार से यूएसए में, किस प्रकार से इंडिया में जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप को लेके पॉलिटिक्स हुई है उसके बारे में मैंने बता रखा है। इसके लिए मैंने एक अपने आर्ट, वेबसाइट पर आर्टिकल भी पब्लिश किया है जिसको मैंने इसी वीडियो में समझाया है, तो आप ये आर्टिकल भी पढ़ सकते हैं जाके। ये वो पर्टिकुलर आर्टिकल है what are genetically modified crops, बहुत ढंग से इसको समझा रखा है, एनालाइज कर रखा है, आप जाके इसको पढ़ सकते हैं, आपको काफी कुछ इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। कंटेक्चुअल चीजें मैं अक्सर कर बात करता रहता हूँ, तो उस पर्टिकुलर वीडियो को देखेंगे तो आइडिया मिल जाएगा आपको। तो अब ये बीटी कॉटन, तो बीटी कॉटन जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या चेंजेस किए गए थे, तो भाई एक कॉटन बॉलवॉर्म करके कॉमन पेस्ट होता है। ये जो कॉमन पेस्ट होता है ना, ये कॉटन क्रॉप को इंडिया में बहुत खराब कर देता था। तो बीटी कॉटन एक ऐसा कॉटन की वैरायटी थी जो कि नेचुरली बॉलवॉर्म पेस्ट को हरा सकती, इसलिए आप कह सकते हो बीटी कॉटन को बनाया गया। फिर बीटी कॉटन में एक और खास बात थी, ये जो हर्बिसाइड ग्लाइफोसेट होता है ना, इसको नेचुरली रेजिस्ट कर सकता था ये बीटी कॉटन। आप बात को समझने की कोशिश करिए, ये जो ग्लाइफोसेट था इसको अभी के लिए बैन कर दिया गया। ग्लाइफोसेट के अंदर कार्सिनोजेनिक इफेक्ट है, कार्सिनोजेनिक मतलब एक ऐसा एलिमेंट जो अगर आपकी बॉडी में पहुंच जाए तो आपको कैंसर कर सकता है। तो कुल मिला के यहाँ पे Htbt काउंटर में ग्लाइफोसेट को भी रेजिस्ट करने की ताकत है, इस हर्बिसाइड को रेजिस्ट करने की ताकत है। प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि इन सब चीजों के चलते जो बीटी कॉटन का प्लांट है ना, ये बहुत हार्डी क्रॉप हो गया है। उसके चलते अगर ये इतने स्ट्रांग हर्बिसाइड को रेजिस्ट कर सकता है तो कुछ अनवांटेड चीज ये एनवायरनमेंट में ला सकता है। फॉर एग्जाम्पल आपको पता है कि एनवायरनमेंट में पॉलिनेशन होता है और पॉलिनेशन में दूसरे प्लांट के सीड्स किसी दूसरे प्लांट में हवा के थ्रू, बटरफ्लाइज के थ्रू और, और एजेंट्स के थ्रू पहुंचते रहते हैं। अब होता यहाँ पे ये है कि एक तरफ बीटी कॉटन है, अब ये नॉर्मल कॉटन नहीं है, बीटी कॉटन एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है और ये आसपास की बहुत सारी क्रॉप्स के साथ लगा हुआ है। अब जब नॉर्मल कॉटन वैरायटी और आसपास की जो क्रॉप्स थी वो जिस प्रकार से रिएक्ट करती थी, इंटरैक्ट करती थी, अब यहाँ इंटरैक्शन बदल गया है। अब जब पॉलिनेशन होके दूसरे प्लांट की सीड्स या वीड पहुंचते हैं बीटी कॉटन तक, तो बीटी कॉटन में एक अलग ही प्रकार का रेजिस्टेंस है और उस अलग प्रकार के रेजिस्टेंस के चलते कभी-कभी सुपर वीड पैदा हो जाते हैं और ये सुपर वीड कहीं ना कहीं बहुत हद तक प्लांट्स को बर्बाद करते हैं। और मैं आपको बता दूं, भले ही ये कॉटन का बीटी कॉटन जो क्रॉप थी वो बॉलवॉर्म पेस्ट के अगेंस्ट इफेक्टिव थी, लेकिन बाकी आज भी बीटी कॉटन की क्रॉप में भी पेस्ट लगते हैं। तो मतलब बीटी कॉटन भले ही जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप की तरह सामने आया तो बड़े उसके एडवांटेजेस बोले जा रहे थे, बट उसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं और वो डिसएडवांटेजेस बाद में पता चले। अब यहाँ पे देखिए, federation of seed industry in of India क्या बोल रहा है, seeds are sold using the brand name of prominent companies, farmers are at risk with such illegal cotton seed sale as there is no accountability of the quality of seeds, it pollutes the environment, the industry is losing legitimate seed sale and government also loses revenue in terms of tax collection. इनका कहने का मतलब है फेडरेशन ऑफ सीड इंडस्ट्री वालों का कि भाई हम जो सीड बेचते हैं वो प्रॉपर सील्ड पैकेटों में भेजते हैं, उनका कोई ब्रांड नेम होता है। फार्मर्स को पता होता है कि भाई सीड कौन से ब्रांड ने भेजी और किस क्वालिटी की है, और इस सेल पे सरकार को रेवेन्यू भी मिलता है। लेकिन जब ये बीटी कॉटन की इलीगल सेल होता है तो वो खुले में होता है, तो खुले में जब बीटी कॉटन की सीड बेची जाती है तो पहली बात उसकी इफेक्टिविटी कैसी है, वो सही है भी कि नहीं सही है, इस बात पे डाउट होता है। वो इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचाती है, सुपर वीड्स पैदा करती है at the same point of time, उसके बेचने पे सरकार को कोई रेवेन्यू भी नहीं मिलता है। तो इसके चलते फेडरेशन ऑफ सीड इंडस्ट्री सरकार को बोल रहा है कि बीटी कॉटन की जो सेल है इलीगल, इसको बंद करो। वहीं पे कॉटन फार्मर्स को रिप्रेजेंट करने वाले एक्टिविस्ट जो कि शेतकारी संगठन को बिलोंग करते हैं, इन्होंने क्या बोला है? इन्होंने बोला है अलग अलग फार्मर्स को कि Htbt cotton उगाओ और गवर्नमेंट रेगुलेशंस का वायलेशन करो। फार्मर का क्या व्यू पॉइंट है? फार्मर्स का व्यू पॉइंट ये है कि पिछले साल जब हमने बीटी कॉटन की क्रॉप उगाई तो सात हजार से आठ हजार रुपए की बचत हुई। अब देखिए फार्मर छोटी छोटी चीजें सोचता है। फार्मर का क्या सोचना है कि हम वो क्रॉप उगाएंगे जिससे हमको इंस्टेंट बेनिफिट मिल जाए और हमारे पैसे बच जाएं। हालांकि बीटी कॉटन में जब वीड लगते हैं ना तो बीटी कॉटन की भी बहुत सारी क्रॉप की वैरायटीज खराब हो जाती हैं और फार्मर सीधे सीधे बीटी कॉटन के एनवायरमेंटल इफेक्ट्स को नहीं देखेंगे। लेकिन यहाँ पे शेतकारी संगठन कुछ और व्यू पॉइंट दे रहा है। शेतकारी संगठन बोल रहा है कि साइंटिस्ट बोलते हैं कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप सही है, बीटी कॉटन सही है। डब्ल्यू एच ओ ने भी कहीं ना कहीं ये बोला है कि बीटी कॉटन कैंसर नहीं करता है। आप समझिए डब्ल्यू एच ओ जैसी संस्था है, ओके, इनमें उन कंट्रीज की बहुत चलती है जो इनको बहुत पैसा देती हैं। यूएसए एक ऐसी कंट्री है जहां पे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स एक बहुत बड़े स्केल पे इस्तेमाल किए जा रहे हैं और दुनिया भर में जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स बनाने वाली कंपनियां हैं वो मैक्सिमम कहाँ की हैं? यूएसए की हैं। तो यूएसए तो हमेशा ही जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को आगे बढ़ावा देता है, प्रोग्रेस मतलब उसको प्रमोट करने की कोशिश करता है। और इंडिया के अंदर जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का इस्तेमाल हो, इस बात के लिए यूएसए कहीं ना कहीं प्रेशराइज भी करता है इंडिया को। तो जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जहां पे यूएस की चलती है वो तो ये बोलेंगे ही कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं वो बिल्कुल सेफ है, इनको इस्तेमाल करो, चूंकि यूएस में तो ये इस्तेमाल हो ही रही है, बट यूरोप जैसी कंट्रीज में कुछ हद तक इंडिया में भी इनका अपोजिशन हो रहा है। अब यहाँ पे फार्मर एक्टिविस्ट ग्रुप ये भी बोल रहे हैं कि Htbt cotton के साथ साथ हम तो जेनेटिकली मॉडिफाइड ब्रिंजल भी उगाएंगे, सोयाबीन सीड्स भी उगाएंगे। अभी तक ये क्रॉप्स को कल्टीवेशन का अप्रूवल नहीं मिला है। Htbt cotton को तो फिर भी पहले अप्रूवल मिल गया था, मॉडिफाइड ब्रिंजल और सोयाबीन सीड्स को तो अप्रूवल ही नहीं मिला है उगाने का। तो कुल मिला के जेनेटिकली मॉडिफाइड वाली जो बहस है काफी बढ़ रही है। फार्मर्स को इससे फायदा है क्योंकि फार्मर्स इस क्रॉप को इंस्टेंटली उगा के बेच पाते हैं, थोड़ा बहुत उनको प्रॉफिट एक्स्ट्रा हो जाता है। लेकिन चूंकि इनके एनवायरमेंटल हैजर्ड्स हैं, मतलब हैजर्ड्स हैं, साथ साथ इनके हेल्थ हैजर्ड्स हैं, उसके चलते ओवरऑल इसको अप्रूवल देना है या नहीं देना है, इसके लिए सरकार काफी डिलेमा में है।
और इसके ऊपर अभी भी बहस चल रही है। और बात यह है ना कि genetically modified crops prima facie डरावने नहीं लगते हैं, प्राइमा फेसी उसके डिसएडवांटेजेस नहीं दिखते हैं, एडवांटेजेस दिखते हैं, बट लॉन्ग टर्म में वो कितने खतरनाक हैं ये तो समय ही बता पाएगा ना। और लॉन्ग टर्म मतलब 20, 25, 30 साल, तो एकदम से आप डिसीजन भी नहीं ले सकते। इसलिए सरकार यहाँ पे डायलेमा में। तो कुछ इस प्रकार का इनफॉर्मल अरेंजमेंट हो गया कि जिसको उगाना होगा वो सरकार फालतू परेशान नहीं करेगी, but at the same point of time सरकार अप्रूवल भी नहीं दे रही है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को। तो बीच का हिसाब कुछ चालू है अभी। जनरल स्टडीज पेपर 3 में agricultural produce and issues and constraint related news आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस video को लाइक नहीं किया है, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है, कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। रोज मैं अपने मेंबर्स को स्वागत करता हूँ अपनी एडिटोरियल की वीडियोस में, ओके, और काफ़ी हेल्प भी मिलती है जो लोग ज्वाइन बटन दबाते हैं, इसलिए मैं सबको बोलूँगा कि कर, कर सकते हैं तो जरूर दबाइए। मेल क्या क्या रहा है आपको, तो मेरे चैनल के Harshit Dwivedi Education के playlist सेक्शन में जाइए, अलग अलग टॉपिक्स पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट वाइज आप टॉपिक ढूंढ सकते हैं, अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। ऑलमोस्ट सारी videos free of cost available हैं, 16 से 20 वीडियोस बस मेंबर्स के लिए हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जो भी आपके मैसेजेस हैं उनके ऊपर मैं प्रॉपर जवाब देने की कोशिश करूंगा। अच्छे लगे तो सबके लिए video बनाऊंगा, और डिस्करेज मत होइए अगर मैं आपके मैसेज के जवाब नहीं दे पा रहा हूँ। आप ये समझिए कि मैं भी एक इंडिविजुअल हूँ अकेले, ठीक है, मेरी भी कुछ कैपेबिलिटीज़ हैं, सबके जवाब दे पाने पॉसिबल नहीं है, तो प्लीज़ उसको अपनी ईगो पे मत लीजिए। साथ साथ Telegram Group पे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ और मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं government reduce tariff on edible oil import. तो गवर्नमेंट ने टैरिफ वैल्यू को घटा दिया है इंपोर्ट ऑफ एडिबल ऑयल से। तो आप देखो तो पाम ऑयल, जो क्रूड पाम ऑयल इंडिया के अंदर इंपोर्ट होता है, उसके दाम को 86 डॉलर्स पर टन से गिराया गया है। क्रूड पामोलिन को 112 डॉलर पर टन से गिराया गया है, ठीक है। क्रूड सोयाबीन ऑयल बेस को 37 डॉलर पर टन से गिराया गया। और इसके चलते ऐसा बोला जा रहा है कि डोमेस्टिक मार्केट में जो एडिबल ऑयल के दाम है वो कम होंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं एडिबल ऑयल के दाम मार्केट में बढ़ रहे हैं। अब आपको समझना पड़ेगा कि यार ये क्या लॉजिक है, क्या इंपोर्ट के दाम इंडिया की सरकार डिसाइड करती है? क्योंकि हमें तो ये पता है कि अगर हम कोई चीज बाहर से इंडिया के अंदर इंपोर्ट करते हैं तो उसका दाम तो जो एक्सपोर्ट कर रहा है किसी और कंट्री से वो डिसाइड करेगा ना। तो इंडियन सरकार कैसे दाम डिसाइड कर रही है? देखिए ये दाम इंडियन सरकार फिक्स नहीं कर रही है, बेंचमार्क दाम है। और समझिए यहाँ पे जो पाम ऑयल इंपोर्ट हो रहा है, या आप कह लीजिए कि ये सोयाबीन ऑयल इंपोर्ट हो रहा है, ये क्रूड सोयाबीन ऑयल है। ये वो सोयाबीन ऑयल या वो पाम ऑयल नहीं जो आपके घर में बिकने के लिए पहुंचता है। आपके घर में जो बिकने के लिए ऑयल पहुंचता है वो होता है प्रोसेस्ड ऑयल। तो ये क्रूड ऑयल, जैसे कि फॉर एग्जांपल पेट्रोल और डीजल, आप पेट्रोल स्टेशन पे जाते हो, पेट्रोल पंप पे जाते हो, वहां पे जाके अपनी गाड़ी में, स्कूटी में, कार में डीजल पेट्रोल पड़वाते हो, ठीक है। तो वो कोर क्रूड ऑयल नहीं है। क्रूड क्रूड ऑयल पहले बाहर की कंट्री से खरीदा जाता है, फिर उस क्रूड ऑयल की यहाँ पे प्रोसेसिंग होती है और उससे अलग-अलग प्रकार की पेट्रोल, डीजल, केरोसिन ये सब बनाए जाते हैं। उसी प्रकार से ये एडिबल ऑयल और नॉन एडिबल ऑयल का, तो पाम ऑयल, सोयाबीन ऑयल जो कि हम अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं, ये पहले क्रूड फॉर्म में बाहर से इंडिया के अंदर आता है और फिर यहाँ पे प्रोसेस होकर बनता है।
फिर वही बात आ गई कि चलिए सर क्रूड सोयाबीन ऑयल और क्रूड पाम ऑयल भी अगर हम इंडिया के अंदर इंपोर्ट कर रहे हैं तो क्या हम दाम डिसाइड करेंगे? देखिए हम बेंचमार्क दाम डिसाइड कर सकते हैं, सरकार बेंचमार्क दाम डिसाइड कर सकती है। बेंचमार्क का मतलब क्या हो गया कि ये एक आइडियल दाम है जो सरकार ने डिसाइड किया है और इस दाम के आसपास के दामों पे ये जो इंपोर्टर्स हैं इंडिया के अंदर वो फॉरेन सप्लायर्स के साथ नेगोशिएट कर सकते हैं। आप समझिए, वेजिटेबल ऑयल इंपोर्ट में इंडिया सबसे बड़ा इंपोर्टर है, दुनिया भर का सबसे बड़ा इंपोर्टर है वेजिटेबल ऑयल का इंडिया। हम लोग अपनी approximately 66% of the vegetable oil requirement को इंपोर्ट करते हैं। दुनिया भर की जो एक्सपोर्टिंग कंट्रीज है ना, जो कि ऑयल एक्सपोर्ट करती हैं, वो इंडिया के मार्केट को टैप करना चाहती हैं। मलेशिया के साथ जब हमारा पिछले साल पंगा हुआ था तो मलेशिया के पाम ऑयल इंपोर्ट्स को हमने अपने यहाँ पे कम कर दिया था और इंडोनेशिया से पाम ऑयल एक्सपोर्ट शुरू, इंपोर्ट शुरू कर दिए थे। मतलब दुनिया भर की कंट्रीज जो एक्सेस ऑयल पैदा करती हैं वो इंडिया के मार्केट को टैप करना चाहती हैं। तो जब इंडिया इतना बड़ा मार्केट है तो इंडिया थोड़ी बहुत अपने हिसाब से कहीं ना कहीं प्राइस निगोशिएशन भी कर सकता है। और इसीलिए सरकार ने यहाँ पे जो बेंचमार्क प्राइसेस हैं, जो आइडियल प्राइसेस हैं सरकार के हिसाब से, वो यहाँ पे फिक्स किए हैं। ये आइडियल प्राइसेस पहली बात तो जो बाहर से एक्सपोर्टर्स इंडिया के अंदर इंपोर्ट कर रहे हैं उनके ऊपर प्रेशर डालेंगे कि वो इन प्राइसेस के आसपास के दामों को ही कोट करें इंडियन इंपोर्टर्स को। दूसरी बात, जब इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी कस्टम्स की, फॉर एग्जांपल वो क्रूड पाम ऑयल जब इंडिया के अंदर किसी कस्टम स्टेशन पे पहुंचेगा तो वहां पे जो बिल ऑफ एंट्री फाइल होगी उस बिल ऑफ एंट्री के ऊपर ये जो बेंचमार्क प्राइसेस है इससे ज्यादा दाम नहीं लिखा होता है। क्योंकि होता यह है कि मान लीजिए कोई चीज पाम ऑयल की इंडिया के अंदर आई, मान लीजिए पहले एक सौ बीस रुपए प्रति लीटर पे आ रही थी, अब उसको सरकार ने एक सौ दस कम कर दिया, तो एक सौ दस बेंचमार्क कर दिया, तो एक सौ दस मैक्सिमम आप एंट्री लिख सकते हो बिल ऑफ एंट्री के ऊपर कस्टम ड्यूटी लगाने के लिए, इससे ज्यादा नहीं लिख सकते। तो आप समझिए पहले एक सौ बीस रुपए के ऊपर बीस परसेंट कस्टम ड्यूटी लग रही थी तो कितना हो रहा था, चौबीस रुपए हो रहा था। अब एक सौ दस रुपए के ऊपर बीस परसेंट कस्टम ड्यूटी लगेगी तो कितना होगा, बाईस रुपए होगा। तो यहाँ पे कस्टम ड्यूटी भी कम होगी, तो यहाँ पे कस्टम ड्यूटी कम हो रही है, यहाँ पे बेस प्राइस कम हो रहा है, तो ओवरऑल कस्टमर के पास जब चीज बन के पहुंचेगी उसका दाम भी कम होगा और वही यहाँ पे कम करने की जरूरत है। इंडिया में एडिबल ऑयल के दाम जो बढ़ रहे थे उसको कम करने के लिए स्टेप लिया गया। प्लस मैं आपको ये भी बता दूं कि हमारे देश में जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन है, जैसा कि मैंने बताया, वो इनफ नहीं है हमारी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए, हमें बहुत हद तक इंपोर्ट करना पड़ता है। इंडिया की two third edible oil demand imports के थ्रू फुलफिल होती है। According to data of Solvent Extractors Association of India, इनका क्या बोलना है कि जो ओवरऑल इंपोर्ट है एडिबल और नॉन एडिबल ऑयल्स का नवंबर 2020 से लेकर मई 2021 तक ये 9% बढ़ा है, 76 लाख 77,000 टन पे पहुंच चुका है। और चूंकि इंपोर्ट बढ़ रहा है हमारा, तो आप देखोगे कि एडिबल ऑयल के दाम भी कहीं ना कहीं बढ़ रहे थे पहले, तो उन्हीं को दामों को स्टेबलाइज करने के लिए यहाँ पे सरकार ने ये स्टेप लिया है, बेंचमार्क रेट्स को यहाँ पे फिक्स किया। मैं आपको फिर से बता दूं, ये जो benchmark crude oil rate fix किए गए हैं बिल्कुल एग्जैक्ट इस पे नहीं आता है, थोड़ा आगे पीछे होता है, इनफैक्ट कम ही होता है इससे। क्योंकि बेंचमार्क रेट सरकार ने तय कर दिए हैं, तो अब इंपोर्टर्स के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट वो साइन करेंगे किसी फॉरेन इंपोर्टर के साथ, उसमें इस सब दामों को कंसिडरेशन दी जाएगी।
अब देखते हैं कि हम लोग डोमेस्टिकली कितना ऑयल अपने यहाँ पैदा करते हैं। तो 2019-20 में जो डोमेस्टिक अवेलेबिलिटी एडिबल ऑयल्स की है इंडिया में, प्राइमरी सोर्सेस क्या है इसके? Oil seeds like mustard, groundnut. Secondary sources क्या है? Coconut, oil palm, rice bran oil, cotton seed. तो इससे ओवरऑल डोमेस्टिकली जो एडिबल ऑयल हम लोग पैदा करते हैं इंडिया के अंदर वो है 10.65 मिलियन टन्स इन 2019-20, जबकि हमारा कंजम्पशन कितना है? 24 मिलियन टन्स। डिमांड 24 मिलियन टन्स की है, पैदावार हम 10.65 मिलियन टन्स का कर रहे हैं, तो हमको इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो 2019-20 में हमने इंपोर्ट किया 13.35 million tons of edible oil, मतलब 56% ऑफ our demand in 2019-20 हमने इंपोर्ट की। और अभी के लिए नंबर चल रहा है लगभग 66% का, लेकिन वो एडिबल और नॉन एडिबल दोनों मिला के चल रहा है। ऑयल दो प्रकार के होते हैं, एडिबल मतलब जो खाया जा सके, नॉन एडिबल जो खाया नहीं जा सकता, किसी इंडस्ट्रियल प्रोसेस में वो इस्तेमाल होता है। तो ये जो 2019-20 में इंपोर्ट हुआ था उसमें 7 मिलियन टन तो पाम ऑयल था, 3.5 मिलियन टन सोयाबीन ऑयल था, 2.5 मिलियन टन सनफ्लावर ऑयल था। ये सब क्रूड थे। इन क्रूड को एडिबल फॉर्म में बदलना या यूजेबल फॉर्म में बदलना, इसके लिए प्रॉपर प्रोसेसिंग इंडस्ट्री इंडिया में अवेलेबल है। ज़्यादातर ये जो ऑयल है हम लोग कहाँ कहाँ से इंपोर्ट कर रहे हैं, तो सोयाबीन ऑयल आया अर्जेंटीना से, ब्राज़ील से, पाम ऑयल आया इंडोनेशिया से, मलेशिया से, सनफ्लावर ऑयल आया यूक्रेन और अर्जेंटीना से। जैसा कि मैंने आपको बताया मलेशिया के साथ पॉलिटिक्स हो गई थी, इसके चलते मलेशिया इंडिया के ऊपर उल्टे सीधे स्टेटमेंट्स दे रहा था, तो इंडिया ने मलेशिया के ऊपर थोड़े बहुत रिस्ट्रिक्शंस लगाए जब पाम ऑयल को लेकर मलेशिया की हालत खराब हो गई थी। Government policies and interventions for development in various sectors and issues are in design, general studies paper 2 में न्यूज़ आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज, STYGARCTUS KERALENSIS. या केरलानिसिस में आपको केरला नजर आ रहा होगा। बेसिकली यहाँ पे एक नई स्पीशीज मिली है जिसका नाम है STYGARCTUS KERALENSIS. ये नई स्पीशीज है, टैक्सोनॉमिकली डिस्क्राइब्ड मेरीन टार्डिग्रेड्स हैं। टार्डिग्रेड्स क्या होते हैं? टार्डिग्रेड्स का स्ट्रक्चर आपको कुछ इस प्रकार का दिखेगा। हालांकि ये नेकेड आई पे विजिबल नहीं होती है, माइक्रोस्कोपिक है, माइक्रोस्कोप के अंदर ही आपको दिखेंगे। तो टार्डिग्रेड्स बहुत छोटे होते हैं, इनको देखने के लिए हाई एंड माइक्रोस्कोप चाहिए आपको। इनको वाटर बियर्स या मॉस पिगलेट भी बोलते हो। These are one of the most hardiest animals on planet. इस प्लेनेट पे रहने वाले सबसे तगड़े एनिमल्स हैं ये। भले इनका साइज छोटा है but they are the hardiest. ये डिफिकल्ट से डिफिकल्ट सिचुएशन में सर्वाइव कर जाते हैं। और रिसर्चर्स को यहाँ पे एक नई टार्डिग्रेड स्पीशीज मिली है STYGARCTUS जेनस की। इसके जेनस भी बहुत सारे अलग अलग हैं और जेनस के अंदर बहुत सारी स्पीशीज होती हैं। ये जो नई स्पीशीज मिली है STYGARCTUS KERALENSIS, कहाँ से मिली है? वदाकारा इन नॉर्थ केरला से मिली है। किस रिसर्च टीम को मिली है? Department of marine biology, microbiology और biochemistry, Cochin university of science and technology. तो नाम क्या दिया गया? STYGARCTUS KERALENSIS. किसके नाम पे नाम दिया गया? तो केरला के नाम पे नाम दिया गया है, चूंकि केरला में ये मिली है। जैसा कि मैंने बताया टार्डिग्रेड्स के बारे में बात करें, इनको वाटर बियर्स, मॉस पिगलेट्स भी बोलते हैं। 8 लेग्ड सेगमेंटेड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है।
दुनिया में बहुत जगहों पे मिलते हैं, माउंटेन्स में मिलते हैं, डीप सी में मिलते हैं, मड वॉल्केनोज में मिलते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में मिलते हैं, एंटार्क्टिक में मिलते हैं। They are among the most resilient animals known. Extreme situation से सर्वाइव कर जाते हैं, एक्सट्रीम टेम्परेचर से एक्सपोजर ये सर्वाइव कर जाते हैं, एक्सट्रीम प्रेशर सर्वाइव कर जाते हैं, air deprivation, radiation, starvation, dehydration, ये चीज़ें जो बाकी स्पेशीज को आराम से मार देंगी, ये यहाँ सर्वाइव कर जाते हैं। बायोडाइवर्सिटी में न्यूज़ आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करेंगे space time induces neutrino oscillations. देखिए यहाँ पे साइंटिस्ट के थ्रू एक डिस्कवरी हुई है कि ये जो स्पेस टाइम की ज्योमेट्री है ना, ये न्यूट्रिनोस को ऑसिलेट करवाती है। देखिए स्पेस टाइम एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर बहुत रिसर्च चल रही है। आपने इंटरस्टेलर मूवी देखी हो तो वहां पे स्पेस, स्पेस टाइम और ग्रेविटी का ही इंटरेक्शन दिखाया गया। अब ये जो स्पेस टाइम है ये न्यूट्रिनोस को ऑसिलेट करवाता है। न्यूट्रिनोस क्या है? तो ये मिस्टीरियस पार्टिकल्स हैं जो कि nuclear reactions in the sun, stars और एल्सवेयर में प्रोड्यूस होते हैं और कोपियसली प्रोड्यूस होते हैं। कोपियसली मतलब अबंडेंट मात्रा में, सफिशिएंट मात्रा में, एक्स्ट्राऑर्डिनरी मात्रा में पैदा होते हैं। जो भी सन, स्टार और हर जगह पे न्यूक्लियर रिएक्शन होती है उसमें कोपियसली बहुत सारे ये स्पेस मतलब ये न्यूट्रिनोस पैदा होते हैं और ये न्यूट्रिनोस लगातार ऑसिलेट करते रहते हैं। ऑसिलेट करने का मतलब क्या है कि ये neutrinos one form to other change होते रहते हैं। इन न्यूट्रिनोस के भी अपने कुछ अलग-अलग प्रकार के फॉर्म्स हैं, उन फॉर्म्स को मैं यहाँ पे आपको समझाने वाला हूँ नहीं, बहुत ही हाई लेवल की वो जो वो फिजिक्स है, पार्टिकल फिजिक्स का हिस्सा है वो, तो कोई मतलब नहीं उसमें घुसने का। कुल मिला के इतना समझिए कि न्यूट्रिनो को ऑसिलेशन का मतलब है कि इनके एक फॉर्म से इनके दूसरे फॉर्म में इनका बदल जाना। ओके, तो ये न्यूट्रिनोस ऑसिलेट कैसे करते हैं और ऑसिलेट करने में इनका रिलेशन क्या है मास के साथ, इस चीज की स्टडी से यूनिवर्स के ओरिजिन के बारे में पता किया जा सकता है। ये जो न्यूट्रिनोज हैं ये क्रिएट किए जाते हैं रेडियो एक्टिव डीकेज से, खासकर जब सुपरनोवा होता है, कॉस्मिक रेज एटम्स को स्ट्राइक करती हैं उस समय पे न्यूट्रिनोस क्रिएट होते हैं। और ये न्यूट्रिनोस बहुत ज़्यादा डेंजरस नहीं है, हमारी बॉडी से ट्रिलियंस ऑफ न्यूट्रिनोस पास होते हैं हर सेकंड, हमको पता भी नहीं चलता है। अगर इससे हमको नुकसान होता होता तो हम लोग अब तक निपट चुके होते। जब न्यूट्रिनो जिस डायरेक्शन में चल रहा होता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में स्पिन कर रहा होता है, इसके बारे में याद रखिएगा। और न्यूट्रिनोस इस प्रकार का ऑसिलेशन इसलिए कर पाते हैं क्योंकि इनका मास कम है। अगर इनका मास ज़्यादा होगा ये इस प्रकार का ऑसिलेशन कर ही नहीं पाएंगे। जनरल स्टडीज पेपर टू में प्रीलिम्स के रिस्पेक्ट से ये न्यूज़ आपको इंपॉर्टेंट है। फिर अगली एक छोटी सी न्यूज़ है, एंटोनियो गुटेरेस फिर से यूएन सेक्रेटरी जनरल बना दिए गए सेकंड टर्म के लिए, एक जनवरी 2022 से लेके फिर ये इकतीस दिसंबर 2026 तक सेक्रेटरी जनरल रहेंगे। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने इनका नाम रिकमेंड किया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को, और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इनको यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। कहीं ना कहीं इंडिया ने भी इनको सपोर्ट किया था। पुर्तगाल के हैं ये यूनाइटेड, ये पुर्तगाल के हैं ये एंटोनियो गुटेरेस साहब।
एक और छोटी सी बात बोली गई कि अब तक यूएन की 75 साल की हिस्ट्री में कोई वुमेन यूएन सेक्रेटरी जनरल नहीं बनी है। ऐसा लगा था कि शायद इस बार बन जाएगी, लेकिन ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे antonioguterres फिर से सेलेक्ट हो गए, तो अब 2026 के बाद ही कोई वुमेन बनी तो बनी। जनरल स्टडीज पेपर 2 में इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस में न्यूज़ आपको काम आएगी। और आज की final news, Turkey to secure Kabul airport. आपको पता है कि अफगानिस्तान से जो वेस्टर्न फोर्सेज हैं बाहर निकल रही हैं, नाटो की फोर्सेज बाहर निकल रही है, यूएस की फोर्सेज बाहर निकल रही है, लेकिन बाहर निकलने के बाद भी अफगानिस्तान में बहुत सारे डिप्लोमेटिक मिशंस चलते हैं, अलग-अलग कंट्रीज की एम्बेसी बनी हुई है। अभी इन अलग-अलग कंट्रीज की एम्बेसी को अगर सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट फैसेट निकल के आता है एयरपोर्ट। और काबुल का ये जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जिसका नाम है हमीद करजाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये इंटरनेशनल कंट्रीज के लिए, अपने डिप्लोमेट्स की सिक्योरिटी के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो इनका इंटरनेशनल एयरपोर्ट है अफगानिस्तान के अंदर, ओके, उसको सेफगार्ड किया जाए, ताकि कल की डेट में कोई इमरजेंसी सिचुएशन आती है या कोई प्रॉब्लम आती है तो कोई डिप्लोमेट एयरपोर्ट के रास्ते उड़ के वापस अपने देश जाना चाहे तो जा सके। तो यहाँ पे प्रेसिडेंट जो बाइडन और रसीब तैयब अर्दोगन साहब ने मिलकर डिसाइड किया है कि हमीद करजाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी कौन करेगा। एक्चुअली करेंगी तो बहुत सारी कंट्रीज, बट लीड रोल रहेगा यहाँ पे टर्की का। मतलब यहाँ पे बाइडन और अर्डोगन साहब ने बैठ के बात की कि ठीक है भाई, वेस्टर्न फोर्सेस के अफगानिस्तान से निकलने के बाद ये हमीद करजाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी में टर्की एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। यहाँ पे आप कह सकते हो कि यूएस टर्की के रिश्ते थोड़े ठीक हो रहे हैं। रीजन भी कुछ लंबे समय से यूएस टर्की के रिश्ते खराब चल रहे हैं बहुत सी चीज़ों को लेके। टर्की ने रशिया से एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम खरीदा है जो कि यूएसए को पसंद नहीं आया। बहुत से इश्यूज को लेके, सीरिया के इश्यू को लेके, ईस्टर्न मेडिटेरेनियन में जो ग्रीस के साथ गैस रिजर्व्स के लिए लड़ाई हो रखी है टर्की की, इसको लेके यूएस के साथ इशू चल रहे हैं। फिर अक्सर का टर्की रशिया से वेपन्स खरीदता लगता है, तो इससे यूएस कहीं ना कहीं नाराज रहता है। तो इन सब चीज़ों को लेते हुए कहीं ना कहीं टर्की इस समय पे रशिया के साथ जो रिश्ते हैं गड़बड़ा रहे हैं। हालांकि पूरी तरीके से नहीं गड़बड़ाए हैं। डोनाल्ड ट्रंप के समय पे आर्मीनियंस का जो जेनोसाइड हुआ था 1915 मैसेक्रे को, उसको रिकॉग्नाइज किया था डोनाल्ड ट्रंप ने। जो बाइडन ने भी उसको कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज कर दिया। फिर टर्की के ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड को लेकर कहीं ना कहीं जो बाइडन कमेंट मारते रहते हैं। वो जो बाइडन केवल टर्की के नहीं, चाइना, ओके, ओवरऑल टर्की और कुछ हद तक इंडिया के ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड को भी लेके जो बाइडन ने यहाँ पे कमेंट किया है। ओवरऑल अगर आप बात करो तो टर्की यूनाइटेड स्टेट्स के रिलेशंस में बहुत लंबे समय से स्ट्रेन है। जब 2003 में इराक के ऊपर अटैक करना था यूएसए को, तो इराक ने टर्की से बोला कि हमें अपने इंसिरलिक एयरबेस का एक्सेस दे दीजिए, टर्की से देने से मना कर दिया। मतलब इराक के ऊपर अटैक करने के लिए टर्की ने यूएसए की मदद नहीं की। उसके बाद से कहीं ना कहीं टर्की थोड़ा बहुत रशिया से अच्छे रिश्ते बना रहा है। ऑब्वियस ही बात है, ये सब अपने सेल्फ इंटरेस्ट में ही करती हैं कंट्रीज। रशिया से वेपन्स मिल रहे हैं अच्छे अच्छे, तो टर्की तो रिश्ते अच्छे करेगा ही करेगा।
फिर बीच में US Senate foreign relations committee ने एक बिल अप्रूव किया जिसमें बोला गया कि टर्की के ऊपर सैंक्शंस लगाओ, जो कि एस फोर हंड्रेड मिसाइल्स खरीदी उन्होंने रशिया में, और सीरिया की जो पॉलिसी थी वो कहीं ना कहीं टर्की की और यूएस की मैच नहीं कर रही है। टर्की और रशिया मिलके सपोर्ट कर रहे हैं किसको? बशर अल असाद को, और यूएस सपोर्ट कर रहा है बशर अल असाद के अपोजिशन में लड़ने वाले रेबल्स को। तो सीरिया में भी इन दोनों की पॉलिसी सेम नहीं लग रही है। जब सैंक्शंस लगाने की बात की यूएसए ने टर्की के ऊपर, तो टर्की ने बोला कि जो भी यूएस बेसेस हैं टर्की में उनको बंद कर देंगे। तो ये सब बहुत सारे मेजर इश्यूज हैं। हालांकि अभी रिसेंट की जो मीटिंग है उसमें रसेप तैयब अर्दोगन साहब ने यह भी बोला है कि देखिए भले ही यूएस और टर्की के बीच में इश्यूज हैं, ऐसा कोई भी इशू नहीं है जिसको सॉल्व ना किया जा सके। मतलब अभी भी जो इनके बायलेटरल इश्यूज हैं वो मिलके साथ सॉल्व कर सकते हैं। कि टर्की यूएसए के साथ रिश्ते अच्छे करना चाहते हैं, क्योंकि यूएसए के साथ पंगा टर्की के लिए अच्छा नहीं है, ये वो भी जानते हैं। जनरल स्टडीज पेपर टू में इंटरनेशनल रिलेशंस में न्यूज़ आपको काम आएगी। Thank you for watching friends. ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। Have a great day. Website check कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा।